नमस्कार दोस्तों, वो कहते हैं ना, जिसके ओठों पर हँसी और पाँव में छाले होंगे, जिसके ओठों पर हँसी और पाँव में छाले होंगे, वही मेरे प्यारे बच्चे इस सीईटी में मंजिल को पाने वाले होंगे। नमस्कार प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel GK by Pardeep sir पे। और इस वीडियो को आपसे रिक्वेस्ट करता हूं पूरी देखना, ये वीडियो आपकी लाइफ को परिवर्तन कर देगी, आपकी लाइफ में नया एनर्जी आएगा। इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। इस वीडियो में हम आज ये चर्चा करेंगे कि किस प्रकार से आप ग्रुप सी में और ग्रुप डी में लग सकते हो। और अभी लगभग बीस हजार बच्चों ने अपनी मंजिल को पाया है और आप भी मंजिल को पा सकते हो। जिसका सिलेक्शन हो गया उनको बहुत बहुत बधाई, जिसका नहीं हुआ वो मिलकर दोबारा मेहनत करेंगे। आज हम है ना चर्चा करेंगे कि आपका क्या सिलेबस रहेगा, कौन सी आपको किताब पढ़नी चाहिए। बजाय दस किताब पढ़ने के आप एक किताब को दस बार पढ़ लीजिए। आज सारी की सारी है ना जो एक टॉपर की रणनीति होती है ना वो डिस्कस हमें करेंगे, किस प्रकार से आपको मॉक टेस्ट लगाने चाहिए, कितने टाइम कौन से सब्जेक्ट को देना होगा। तो ग्रुप सी और डी का सिलेबस भी डिस्कस करेंगे। तो जो नए बच्चे हैं ना उनसे कहना चाहता हूं, आप फ्री में कोई भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो GK by Pardeep sir channel को सारे के सारे बच्चे अभी सब्सक्राइब कर लो और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, वहां पर आपको सारे के सारे एग्जामों की फ्री पीडीएफ है मिलेगी। तो अब हम चर्चा करते हैं। जय मां सरस्वती, जय शनि जी महाराज का नाम लेकर न्यू सीईटी आपका दो हज़ार चौबीस पच्चीस में होना है। आज आपने न्यूज़पेपर देख लिया होगा, चेयरमैन साहब ने कह दिया है कि इस मतलब इसमें ना न्यूज़पेपर में चेयरमैन साहब की तरफ से तो नहीं था, और वैसे कहा गया कि हम सात गुना करने पर सरकार विचार कर रही है और हम है ना पूरी रूप से चेयरमैन साहब से कोशिश करेंगे बात करने की, ठीक है। कोशिश से पिछला सीईटी क्वालिफाई नहीं हुआ तो इसका मतलब ये नहीं है कि कोशिश करना नहीं छोड़ेंगे। तो ये सीईटी अगर क्वालिफाई हो जाए, क्यों क्वालिफाई हो जाए? क्योंकि पिछली बार है ना जो सीईटी प्री में ना मतलब नॉर्मल मार्क्स से पास हुआ था ना, बाद में बहुत टाइम मिल गया था और बाद में वो पढ़ कर है ना वो उस अगले एग्जाम को टॉप की भी कर सकता है। और बहुत से बच्चों ने ग्रुप छप्पन सत्तावन का पहले एग्जाम दिया, बाद में लिस्ट में नाम आया, आया ही नहीं, उसके लिए उनको बहुत दुख का सामना करना पड़ रहा है। तो अब रिक्वेस्ट भी करें कि, कि सीईटी क्वालिफाई हो जाए तो कम से कम सात गुना ना हो तो बेटा ये पंद्रह गुना हो जाएगा। राजस्थान में अपने पड़ोसी राज्य में बीजेपी की सरकार है, वहां क्वालिफाई कर दिया गया। इसलिए ना आज से किताबें उठा लो और वो वाली बात है, हे पार्थ अपने रथ को दोबारा लाइब्रेरी की ओर मोड़ दो, कोचिंग सेंटर की ओर मोड़ दो, क्योंकि सिलेक्शन आपका यहीं से गुजरेगा। अब वो नहीं है बेटा, वो टाइम चला गया जब पूछा जाता था कि कितने में लगा, अब वो टाइम है कि कितने आपके घर से लगे, वो टाइम है। आज से किताबें उठाइए, आप प्रदीप सर से मत पढ़िए कोई फर्क नहीं पड़ता, आप धुरीना से मत पढ़िए कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन ना दुनिया खैरियत नहीं हैसियत पूछने वाली है। दुनिया को दिखाने के लिए आपका कुछ बनना आवश्यक है। अब बात आती है बेटा जो आपका ग्रुप सी का एग्जाम है ना, उसकी मैं बता देता हूँ ऑफिशियल सिलेबस अभी तक ये हरियाणा जीके 25 की, जीके 15 की, मैथ 15 का, रीजनिंग 15 की, हिंदी 10 की, इंग्लिश 10 की, कंप्यूटर 10 का और ग्रुप डी में ना जो साइंस अलग से 15 की आएगी उस पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले हमारी मातृभाषा हिंदी की मैं बात करता हूँ। ये 10 नंबर बच्चे इसको सीरियस नहीं लेते। अगर इसमें से आप 10 में से 10 स्कोर कर सकते हो बेटा, 10 में से 10 स्कोर कर सकते हो। बच्चों को मैंने हिंदी में देखा है 4 से 5 नंबर आते हैं, और ये हिंदी है ना हमारे को ओवर कॉन्फिडेंस में लेकर बैठती है। हिंदी के लिए बेटा आप कोई मर्जी बुक पढ़ सकते हो, लेकिन ना हमारी खुद की बुक आई है हिंदी के लिए, मैं तारीफ नहीं करता। ये अजय कौशिक सर है, हरियाणा के इतिहास के सबसे कम उम्र के राइटर है और बहुत बेहतरीन काम कर रहे हैं। तो इनकी पूरी की पूरी मेहनत बेटा इस बुक में, समीक्षा हिंदी ब्रह्मास्त्र के नाम से ये पुस्तक आई है। सर की पहले भी इसी नाम से बुक आती है और इस बार हमने ना मिलकर एक अच्छा प्रयास किया है। ये बुक है ना मात्र कितने में, 100 से 110 रुपए में मिलेगी। हरियाणा के हर बुक स्टोर पर उपलब्ध है। टेलीग्राम में लिस्ट डाल दूंगा। इसमें से ना 10 में से आपका 10 नंबर पक्के हो जाएंगे। आज तक है ना जितने भी एग्जाम हुए हैं इस बुक से एक भी क्वेश्चन है बाहर नहीं गया है। अभी आरबीडी के साथ सर की और हमारी बुक आई है, बहुत बेहतरीन काम कर रहे हैं। बाकी आप और कहीं से लेना चाहो तो और कहीं से ले सकते हो। ये मेरे को अच्छा लगा। छोटा भाई बहुत मेहनत करता है, गांव सिंसर में बच्चों को फ्री पढ़ाता है, इसलिए बहुत मेहनत की गई है इस बुक के पीछे। अब बात आती है बेटा इंग्लिश की। इंग्लिश के लिए बेटा आपको प्रैक्टिस करनी होगी और वो प्लिन टू पैरामाउंट नीतू सिंह वाली बुक को तो सभी ने पता ही होगा। या बेटा कोई भी आप है ना, ठीक है, एसएससी की कोई अच्छी सी बुक लेकर प्रैक्टिस से आएगी, इंग्लिश लैंग्वेज है पढ़ने से आ जाएगी। तो हिंदी इंग्लिश की बात हो गई। और कंप्यूटर के लिए बेटा, कंप्यूटर के लिए आप कोई ल्यूसेंट की बुक भी देख सकते हो, कोई भी बुक देखो। और लाभ सिंह नैन सर आपको ने देखा होगा, उनका चैनल विजिट करना, बहुत अच्छा कंप्यूटर करवाते हैं हरियाणा में, बहुत अच्छे सर है और बहुत अच्छे नाइस नेचर के हैं, तो उनके पास भी आप विजिट कर सकते हो, ठीक है। और हरियाणा जीके के लिए बेटा ये हरियाणा जीके यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यूट्यूब पर बिल्कुल मैं फ्री ऑफ कॉस्ट हरियाणा जीके करवाऊंगा और हिंदी इंग्लिश कंप्यूटर के आपके इस चैनल पर लेक्चर भी लगवा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो हरियाणा जीके है ना 25 की आएगी, आराम से बेटा 23 नंबर आप इसमें स्कोर कर सकते हो। पूरी की पूरी हरियाणा जीके यूट्यूब पर करवाऊंगा। कई बच्चे कहेंगे सर यूट्यूब के साथ हमें बुक चाहिए, तो बेटा ऐसी बुक बता रहा हूं जो हरियाणा के इतिहास में सबसे ज्यादा सेलिंग हुई है। वो बुक रहेगी, कौन सी बुक रहेगी? ट्विटर ऑफ हरियाणा। लगभग इसकी 2.5 लाख नहीं 2,70,000 कॉपी इसकी क्या हो चुकी है, सेल हो चुकी है। ये बुक आप अच्छी लगे तो चेक कर सकते हो। पूरे हरियाणा में ये बुक है अवेलेबल है। मात्र है ना बेटा एक नॉर्मल चार्ज पर 230 से 250 के रूप में ये बुक है, पूरे हरियाणा में अवेलेबल रहेगी। अच्छी लगे तो देख लेना। पूरा का पूरा इसमें वन लाइनर भी क्वेश्चन रहेंगे, इसमें कौन से क्वेश्चन रहेंगे, इसमें टॉपिक वाइज भी है, डिस्ट्रिक्ट वाइज भी है, महत्वपूर्ण करंट अफेयर भी है, सारी की सारी चीजें इस बुक से, एक बुक से आपकी कवर हो जाएगी। वैसे है बेटा कोई आपके पास और बुक है तो आप देख सकते हो, लेकिन हमने अपनी ओर से ये बेस्ट बुक किया है और यूट्यूब पर भी GK BY PARDEEP SIR पर ये सारे की सारी मैं आपको करवाऊंगा। जीके के लिए बेटा 15 नंबर की जीके आएगी, इसके लिए आप है ना चैनल सब्सक्राइब कर लेना, यहाँ पर मैं आपको करवाऊंगा। ये 40 नंबर की जिम्मेवारी बेटा आप हम पर छोड़ सकते हो, चाहे आप कोर्स खरीदो बुक ना खरीदो तो भी ये डेली 8 बजे क्लास होती है। इस 40 नंबर में से मैं ज्यादा तो नहीं कह सकता, क्योंकि मेहनत दोनों हम मिलकर आप और हम करेंगे ना तो कम से कम 35 या मतलब 33 प्लस इसमें आराम से हम स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। 5 नंबर का फिर भी मैंने गैप लिया है, ठीक है, क्योंकि एक आधा कोई दो क्वेश्चन हरियाणा जीके में और 2 से 3 क्वेश्चन इंडिया जीके में ऐसे आते ही आते हैं, वो किसी को नहीं आते मिलेंगे, कंपटीशन वहां क्रिएट नहीं होगा। तो ये 40 नंबर की बेटा हम आपको बड़ी बेहतरीन तैयारी करवाएंगे। और जीके के लिए कहीं कहना चाहते सर कोई बुक बता दो, चाहे मेरी ना हो लेकिन बुक बताता हूँ, एसएससी घटना चक्र की बुक है, आप पढ़ सकते हो। और बेटा ये, ये भी बड़ी बेहतरीन बुक रहेगी। और कंप्यूटर के लिए the computer diary Kuldeep sir का चैनल है बेटा, असिस्टेंट प्रोफेसर लगे हुए हैं सिरसा में, वो भी चैनल आप विजिट कर सकते हो, बड़ा बेहतरीन कंप्यूटर पढ़ाते हैं, तो ये भी देख सकते हो। मैथ्स के लिए अगर मैं बात करूँ ना, मैथ्स के लिए आप है ना चाहे कोई भी बड़ी किताब मत लेना, आर एस अग्रवाल की बुक है, बेस्ट है। हरियाणा में मैथ में सारे के सारे क्वेश्चन है आर एस अग्रवाल से निकल जाओगे। और वैसे आपके पास है किसी भी राकेश यादव सर की या विनय सर की पुस्तक है, वो और एडवांस लेवल की अच्छी जो आपकी जिस पर कमांड है वो देख लेना। रीजनिंग बड़ी आसान लेवल की आती है बेटा, एस चंद की रीजनिंग की बुक आती है या सिखवाल पब्लिकेशन की आती है, उसे रीजनिंग आप कर पाओगे। तो इसमें ना बेहतरीन तरीके से अब हम आपको क्या करवाएंगे, चैनल सब्सक्राइब कर लेना। 8 बजे बेटा डेली आपकी ना हरियाणा जीके की और इंडिया जीके की एक क्लास रहेगी। तो ये 40 नंबर का पार्ट है, ये आपको चाहे आप जो बच्चे हैं ना लगे हुए हैं ना बेटा उनसे पूछ लेना। ग्रुप डी के भी सिलेबस पर बात करूंगा, कई बच्चे कहते हैं सर हमें तो आपका कोर्स चाहिए, तो कोर्स चाहिए तो बेटा आपके लिए ये रहेगा, ठीक है। कोर्स है ये सीईटी के सभी बैच है, रिकॉर्डेड बैच है, मात्र 799 में ले सकते हो। जिस बच्चे ने पीछे तैयारी की है, एक दो नंबर से रह गया, वो रिकॉर्डेड लेकर तैयारी कर सकते हो। चौहत्तर नौ सौ अठहत्तर four double zero four seven पे है, मात्र 799 रुपए का कोर्स रहेगा। और जो कहता है सर हमें तो लाइव तैयारी करनी है, तो 1499 का कोर्स है, पूरा का पूरा लाइव है, पूरा का पूरा रिकॉर्डेड है। कल ही है ना इसकी क्या हुई थी बेटा क्लास है शुरू हुई थी, 1499 का बुक है, ये कोर्स है चौहत्तर नौ सौ अठहत्तर four double zero four seven. Daily है ना लाइव क्लास रहेगी, पूरा का पूरा रिकॉर्डेड है, एसएससी के टीचरों द्वारा रिकॉर्डेड है, हरियाणा की टॉप टीम द्वारा लाइव है। डेली 6 से 7 घंटे क्लास होती है, टॉपिक वाइज पीडीएफ मिलेगी, डाउट सेशन होगा। चौहत्तर नौ सौ अठहत्तर four double zero four seven पे नए बच्चे हैं तो ये ले लेना, और जो पुराने बच्चे हैं तो ये कोर्स है ले सकते हो। हरियाणा पुलिस का एस एस ये जो आपका सीईटी का नया बैच है, अलग से बैच ले सकते हो। अब बेटा जो ग्रुप डी के सिलेबस पर मैं चर्चा करता हूँ, बैच मत लो, कोई दिक्कत नहीं है। माँ सरस्वती की दया से, शनि महाराज की दया से तैयारी आपको अच्छी करनी है। इसमें आपकी जीके पंद्रह नंबर की आएगी, हरियाणा जीके पच्चीस की है, मैथ्स पंद्रह का है, ठीक है, और इसमें साइंस है पंद्रह की, साइंस को अलग से एड ऑन किया गया है। साइंस की भी बेटा मार्केट में हमारी बुक आई हुई है, आपको कोई और अच्छी लगे ना तो साइंस की चाहे वो और अच्छी बुक है ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। रीजनिंग हिंदी इंग्लिश के लिए मैंने बता दिया। आप चैनल सब्सक्राइब करके ना, अब हम आपको क्या करेंगे बेटा, डेली क्लास, ठीक है, डेली क्लास रहेगी। डेली क्लास से ना आपकी, अब देखो ये मैथ्स हो गया, ठीक है, आपकी रीजनिंग हो गई। देखो हरियाणा जीके में ना आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, इंडिया जीके में ये चालीस नंबर है ना, आप छोड़ दो इसको, है बहुत बेहतरीन। हरियाणा जीके के इनमें पच्चीस में से तेईस नंबर जो बच्चे लगे हुए हैं ना, उनसे पूछ लेना, जो अभी बीस हजार लगे हैं ना, मैं शायद बीस हजार को नहीं जानता, आप जाकर पूछ लेना कि प्रदीप सर, इतना पूछना प्रदीप सर वह उनके प्रदीप सर कैसा पढ़ाते हैं, तो वो बता देंगे। हरियाणा जीके में आज तक जितने भी बच्चे लगे हैं ना, वो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट रूप से हमसे जुड़े हुए हैं। और इंडिया जीके है ना, ये पंद्रह है ना, जितने भी आज तक दो हज़ार चौदह से लेकर चौबीस तक या दो हज़ार सोलह से लेकर चौबीस तक जितने भी एग्जाम हुए हैं ना, वो सारी की सारी इंडिया जीके बिल्कुल कंसेप्चुअल कराऊंगा। History, political, geography, ancient, medieval, modern, सारे के सारे क्वेश्चन, ये चालीस नंबर टेंशन छोड़ देना। अब बात रहती है कि सिलेक्शन के लिए मैथ रीजनिंग का बहुत रोल है, और मैथ रीजनिंग ऐसे सब्जेक्ट होते हैं बेटा जिसमें ना अगर आपको आते हैं तो इसमें तीस में से तीस स्कोर कर सकते हो, लेकिन जीके में पूरा स्कोर नहीं होता। मैथ्स है ना, आर एस अग्रवाल को दस बार पढ़ दी है, कंप्यूटर मतलब पूरी तैयारी कीजिए। हमारे कोर्स होते हैं ना, इसमें क्या होता है, पहले परसेंटेज कराया, फिर उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, फिर मोस्ट एक्सपेक्टेड रिलेटिव उससे क्वेश्चन करवाए जाते हैं, डेली पीडीएफ दी जाती है। तो मैथ और रीजनिंग ये इसमें ना, ये बेटा ये आपको सेफ जोन में ले जा सकते हैं। इस जीके के पार्ट की आप टेंशन मत कर लेना। हिंदी में ये समीक्षा से आप दस में से दस ले सकते हैं, अदरवाइज आठ या नौ तो कहीं नहीं गए। और इंग्लिश है ना, प्लेन टू पैरामाउंट कर लो, और इंग्लिश की यहाँ पर हम प्रैक्टिस करवा देंगे। कंप्यूटर की भी आपको यहाँ पर क्लास है करवा देंगे बेटा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। मिलकर तैयारी करेंगे ना, ये सीईटी आराम से क्वालिफाई कर पाएंगे। और इसको ना एक स्ट्रेटजी को अब मानकर चलो इकतीस दिसंबर को बताया जा रहा है, ठीक है, ये आज है ना बेटा कितनी बाईस तारीख हो गई है, ठीक है, ऊपर वाले छोड़ो दो महीने और पांच दिन, पैंसठ दिन है, पैंसठ दिन आप बेटा हमें दे दीजिए, ठीक है, और पैंसठ दिनों में आपको ऐसी तैयारी करवा देंगे, आपको विश्वास हो जाएगा कि मैं एग्जाम में क्रैक कर सकता हूं। चाहे आप मेरा कोर्स मत खरीदो, चाहे आप धुरीना से मत पढ़ो, लेकिन साठ पैंसठ दिन है ना, आप अपने मम्मी पापा से वादा करो कि अगली बार सिलेक्शन की पीडीएफ में हम नाम लेकर आएंगे, और जिसने भी आज आपको ताने दिए हैं ना, वादा करता हूं बेटा, वो भी आपके लिए एक दिन खड़े होकर ताली ना बजवा देना, फिर कहना ये मैं नहीं कह रहा, ये मां सरस्वती का आशीर्वाद कह रहा है। मिलकर तैयारी करेंगे और ऐसी तैयारी करेंगे कि मां सरस्वती को भी हम पर गर्व होगा। टेंशन मत लीजिए, हताश मत होइए, निराश मत होइए, दोबारा अपने अस्त्र शस्त्र उठा लीजिए और आपको ना मतलब किस्मत बहादुरों का साथ देती है और जरूर देती है। शनि जी महाराज की कृपा आप पर बनी रहे। तो इस हिसाब से हम तैयारी करेंगे ना। ये हरियाणा जी के, इंडिया जी के, ये मैं इतनी प्रैक्टिस कराऊंगा, बार बार इतनी प्रैक्टिस कराऊंगा। इन 40 नंबर में से ना आपकी जो, जो बच्चा अभी से आज से तैयारी कर रहा है ना, तो भी बेटा इस 40 नंबर में से ना आराम से 30 प्लस है हम आपको दे देंगे। आराम से मेहनत हम करेंगे, कंटेंट का प्रबंध हम करेंगे, सिलेक्शन आपको देना होगा। दोबारा मैं कहता हूं, सिलेक्शन की कभी भी कोई कहता ना मैं गारंटी लेता हूं, बेटा वो झूठ बोलते हैं सिलेक्शन की। अभी है ना लगभग 3000 प्लस बच्चों के मैसेज आए कि सर हमारा भी हो गया, हमारा भी हो गया, आपकी बदौलत हो गया। मैं एक ही बात कहता हूं, किसी भी बच्चे का सिलेक्शन मेरी बदौलत नहीं हुआ, ये आपकी मेहनत थी। अगर मेरी बदौलत होता तो मेरे आस पड़ोस में सारे फूड सप्लाई इंस्पेक्टर होते, ठीक है। एक बच्चा विवेक नाम का गुरुकुल में पढ़ता था, जिसने ट्विटर ऑफ हरियाणा का थर्ड एडिशन में सारी की सारी मदद उसी ने की थी, वो फूड सप्लाई इंस्पेक्टर लग गया। एक बात कहता था, सर क्या मैं लग जाऊंगा? मैं हमेशा कहता था क्यों नहीं लग सकता, आप लग सकते हो। बस एक बात वो कहता है, सर आपकी वो बात थी, आप लग सकते हो। तो हमेशा पॉजिटिव लोगों के सानिध्य में रहना, और नेगेटिव लोग आपको कहेंगे तू नहीं कर सकता, और पॉजिटिव लोग कहेंगे कि तू कर सकता है। याद आता है 1556 में जब पानीपत की लड़ाई हुई थी, हुमायूं की मृत्यु हो गई थी, अकबर महज 1542 में अमरकोट में जन्म हुआ, 1556 की बात थी, 14 साल का था। एक दिल्ली का ना सेनापति तारती भी एक आकर बोलता है, वहां अकबर बैठा था, वहां बैरम खां बैठा था, बोला हेमू ने दिल्ली की गद्दी पर कब्जा कर लिया है और अब है ना हेमू हमें मार देगा, हमें मध्य एशिया फरंगना लौट जाना चाहिए। तो उसी टाइम बैरम खां ने तलवार उठाई और उस तारदी बेग की गर्दन काट दी। बोला जो है ना हमें नेगेटिव करता है वो हमें कमजोर करता है। और इतिहास गवाह है कि बैरम खां ने चाहे कैसे भी अत्याचारी हो, चाहे कुछ भी हो, उसने पानीपत का दूसरा युद्ध जीत लिया था। जो आपको नेगेटिव करे बेटा उससे दूर हो जाना। पॉजिटिव लोगों की संगत में रहोगे तो पॉजिटिव बनोगे। चार साधुओं की संगत में रहोगे तो पांचवें साधु आप बनोगे। चार डाकुओं की संगत में रहोगे तो पांचवें डाकू आप बनोगे। चार सरकारी नौकरी लगने वालों की संगत में रहोगे तो पांचवें सरकारी नौकरी आप लगोगे। और चार अच्छे लोगों की संगत में रहोगे तो पांचवें अच्छे लोग हैं आप बनोगे। आपकी कंपनी आप पर इफेक्ट डालेगी। हम आपको बेटा मेहनत करवा सकते हैं, हम आपको तैयारी करवा सकते हैं, लेकिन सिलेक्शन आपको लेना होगा। आप सौगंध खाना और आज कमेंट करना कि सर आपके तरीके से आज के आपकी वीडियो देखने के बाद हमने दोबारा से किताबें उठा ली है, हम आधे नंबर से रह गए, हम एक नंबर से रह गए, हम दो नंबर से रह गए, सीटी क्वालिफाई ना होने के कारण हमारा ग्रुप में नाम नहीं आया। लेकिन आज आप किताब उठा लीजिए, आज अगर आपने किताब उठा ली, आज अगर आपने छह घंटे मेहनत कर ली तो मैं वादा करता हूं आपको बारह घंटे कभी मजदूरी नहीं करने देंगे। आपने आज छह घंटे है ना अच्छे से अध्ययन करना, मिलकर मिलकर अध्ययन करेंगे और परमपिता परमात्मा हमें हर हाल में मंजिल तक पहुंचाएगा और बेस्ट प्रैक्टिस करवाई जाएगी, चाहे ऐप होगी चाहे चैनल होगा। चैनल से जुड़िए, जो ऐप से जुड़ना चाहता है ऐप से जुड़ जाइए, कोई दिक्कत नहीं है। नॉमिनल चार्ज रखा गया, हम प्रैक्टिस की और बेस्ट कंटेंट की जिम्मेदारी लेते हैं। सिलेक्शन की जिम्मेवारी ना तो हमने ली है और ना हमने लेंगे कभी, क्योंकि हम मेहनत करवा सकते हैं। सिलेक्शन बच्चा अपनी मेहनत के, अब गुरुकुल में से ना कितने बच्चे थे लगे तो कितने इस भर्ती में, मतलब दोनों भर्ती पीछे 20 ग्रुप लगाकर ये लगाकर गुरुकुल से 100 बच्चे लगे ऑफलाइन, ठीक है। और गुरुकुल में बच्चे तो ज्यादा थे ना, सारे क्यों नहीं लग पाए? सारे बच्चों में वो डेडिकेशन की शायद कमी रह गई जो उन 100 बच्चों में थी। हमने तो उनको 100 को भी वो ही पढ़ाया और बाकी को भी वो चीजें पढ़ाई थी ना। लेकिन बेटा सिलेक्शन आपके डेडिकेशन की बदौलत होगा, सिलेक्शन आपकी मेहनत की बदौलत होगा, सिलेक्शन आपके जज्बे की बदौलत होगा और सिलेक्शन आपके मम्मी पापा के जो आपने गरीबी देखी है उसको देखकर सिलेक्शन होगा। अब कहीं जाने की जरूरत नहीं है, बैग उठाइए, लाइब्रेरी में जाइए। मैं नहीं कहता आपके कोर्स से सिलेक्शन होगा, आप सेल्फ स्टडी से भी सिलेक्शन ले सकते हैं। आप सेल्फ स्टडी कीजिए, लाइब्रेरी में बैठिए। हमारी कोई भी हेल्प चाहिए ना बेटा, चौहत्तर नौ सौ अठहत्तर four double zero four seven पे कॉल कर देना, हम आपको हर प्रकार की हेल्प है। जो गरीब बच्चा है, जो जरूरतमंद बच्चा है, इतने भी एफर्ट्स नहीं कर सकता, उसके लिए कोर्स हमें फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करवा देंगे। लेकिन बेटा पढ़ना आपको होगा, फ्री की लोग वैल्यू नहीं करते, इसीलिए इस कोर्स का एक नॉमिनल चार्ज रखा जाता है और फ्री की चीजें है ना बेटा कोई वैल्यू नहीं करता। इसीलिए मैं आपसे कहना चाहता हूं, मिलकर मेहनत करेंगे, किताब उठा लीजिए, दोबारा अपने अस्त्र शस्त्र उठा लीजिए। जिस प्रकार दीपावली के अगले दिन अस्त्र शस्त्र की पूजा होती है, आज ही पूजा कर लीजिए और मिलकर मेहनत करेंगे और आपको सिलेक्शन तक मां सरस्वती शनि जी महाराज जरूर पहुंचाए। Wish you very all the best. जय हिंद, जय भारत। कमेंट करना कौन कौन इस वीडियो को देखकर दोबारा किताब उठा रहा है और प्रॉमिस करके जाना कि जिस दिन मेरा सिलेक्शन होगा सर, मैं इस वीडियो पर आकर कमेंट जरूर करूंगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।